चलिए क्लास शुरू करने के पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस बता दूं। देखो, अपने क्ला-, अपने जो बैचेस हैं वो रोज़ शुरू रहेंगी। स्टार्टिंग में कैसा होगा, अपने को आगे पीछे हो सकता है टाइम टेबल अपना, लेकिन हमारी क्लासेस रोज़ होंगी। एक बार हमारा एक बार टाइम टेबल एक बार फिक्स हो गया तो, तो रोज़ क्लासेस होंगी तीनों सब्जेक्ट्स के, S S T, maths and science. लेकिन स्टार्टिंग में हो सकता है कि कोई पीरियड ना हो या फिर सपोज से आगे पीछे हो रहा हो, लेकिन एक बार हम लोग रेगुलर में आ गए दो तीन दिनों के बाद तो हमारा रेगुलर सेशन शुरू हो जाएगा। अभी मैं आपको एक चीज़ क्लियर करा दूं कि आपको, अ, क्या-क्या चीज़ें फॉलो करनी है। सबसे पहला, आपको हमारा जो, अ, चैनल है ये, इसको सब्सक्राइब करना है। First thing you subscribe. Second thing, आपको, अ, ये जो हमारा क्लासरूम है, मतलब जहाँ पर आपको, अ, क्विज मिलेगा, टेस्ट मिलेगा, असाइनमेंट्स मिलेंगे, नोट्स मिलेंगे, हमारा क्लासरूम को आपको अप्लाई करना है। तो ये क्लासरूम के लिए आपको कौन सा एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है? देखो, आप अगर, अ, ये हैं, क्या बोलते हैं, पीसी यूज़र हैं, आपके पास डेस्कटॉप है या फिर लैपटॉप है, तो आप इस, अ, लेट्स से पीसी लैपटॉप वाले ये लिंक को यूज़ कर सकते हैं। कौन सी? ये वाली। तो यहाँ पर लिंक दी गई है, ये वाली, ये वाली लिंक यूज़ करनी है, that is W W W dot let's say new dot Edmodo dot com. ठीक है, इस पे जाना है, रजिस्ट्रेशन करवाना है और ये वाले कोड को इस्तेमाल करना है, अ, आपके क्लासरूम को ज्वाइन करने के लिए। वो आपको पूछेगा रजिस्ट्रेशन के वक्त कि कौन सा क्लास को ज्वाइन करना, तो ये हमारा कोड है क्लास का, आप ये क्लास का कोड वहाँ पे डालें और आप मेरे क्लास में ज्वाइन हो सकते हैं। So it is N J J eight J six, N J J eight J six ये क्लास कोड है। आपको इस लिंक पे जाना है और इस क्लास को ज्वाइन करना है। अगर आप मोबाइल यूज़र हैं, अगर आप टैबलेट यूज़ कर रहे हैं, मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, एंड्रॉयड है, आईओएस है, तो आप एक काम कर सकते हैं, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। इसी नाम से है, एडमोडो नाम से। किस नाम से? एडमोडो नाम से। ये वाला, इसके अंदर जो एडमोडो दिख रहा है आपको, उसी नाम से है, E D M O D O. आप उस, उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लें, गूगल प्ले स्टोर में जाएं, E D M O D O लिखें, एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और फिर उसके अंदर आप ये कोड डाल के मतलब रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करवा लें, और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद ये कोड से आप क्लास को ज्वाइन कर लें। तो इंस्ट्रक्शंस ये पूरी पीडीएफ, अ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम का लिंक भी है। तो तीनों चीज़ें करनी है, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम का लिंक भी है डिस्क्रिप्शन में, उसको भी ज्वाइन करो टाइम टेबल के अपडेट्स के लिए, और हमारे क्लासरूम को ज्वाइन करना है ताकि आप इसके ऊपर आपको क्विज, असाइनमेंट्स, नोट, बाकी की चीज़ें मिले। So thank you so much and ये प्रोसेस जल्दी से कंप्लीट कर लो। And welcome dragons to the dragons batch 2021-22 for class 10th। चलिए सेशन शुरू करते हैं। Welcome dragons, आज हम लोग एक नया टॉपिक पढ़ेंगे, Chemical Reactions. हमारे टाइप्स इस लेसन के अंदर बहुत सारे हैं, मतलब we have combination, decomposition, displacement, double displacement, oxidation, reduction, बहुत सारे रिएक्शंस हैं।
इस रिएक्शन में सिर्फ एक पार्ट ज़्यादा डिफिकल्ट जाता है अपार्ट फ्रॉम फॉर्मूले इज, uh, उसको बैलेंस कैसे करना है। Chemical Reactions का बैलेंसिंग पार्ट मतलब बहुत ही लेट से थोड़ा सा आप बोल सकते हैं हार्ड है, लेट्स मतलब स्टार्टिंग में आपको लगेगा, जब आप एक्चुअली उसको करना शुरू करोगे तो it will feel very simple. तो मैं आपको एकदम सिंपल तरीके से बताता हूँ। तो देखो देर आर टू मेथड्स, दो मेथड्स हैं कोई भी Chemical Reaction को, uh, लेट्स से, uh, आप बैलेंस करने के लिए। So we have one method that is called as trial and error method, ठीक है, trial and error method, trial error method, और दूसरा है A B C D method, ठीक है, दूसरा कौन सा है, A B C D method. मैं आपको दोनों मेथड पढ़ा देता हूँ और उसको कब यूज़ करने में आपको वो भी बता देता हूँ, ठीक है। चलिए फिर शुरू करते हैं। ट्रायल एंड एरर के पहले करेंगे, फिर ए बी सी डी से करेंगे, ठीक है। चलिए पहला एग्जाम्पल, तो ये हमारे पास आयन है, क्लोरीन है, F E C L three है, ये रिएक्शन मान लो है। अब इसको बैलेंस करना है। अब बैलेंसिंग करना मतलब क्या रहता है, तो what you have to do is reactant side पे जितने एटम्स हैं कोई भी एलिमेंट के, that should be equals to product side के ऊपर के एटम्स ऑफ द एलिमेंट्स। मतलब रिएक्टेंट साइड के नंबर्स एंड प्रोडक्ट साइड के नंबर मैच करने चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आयन के कितने हैं, एक है, आयन का इधर कितना है, वन है, क्लोरीन के कितने हैं, दो है, यहाँ पे क्लोरीन के कितने हैं, तीन है। तो क्लोरीन के मैच नहीं कर रहे हैं, क्लोरीन के मैच नहीं कर रहे हैं, आयन के मैच कर रहे हैं, क्लोरीन के मैच नहीं कर रहे हैं। आपको ये मैच करना पड़ता है दोनों साइड पे। दोनों साइड पे जब तुम मैच करोगे तभी उसको क्या बोलते हैं, बैलेंसिंग। बैलेंसिंग करने के लिए इसके सामने आपको कुछ तो नंबर लिखना पड़ता है, एक तो एफ ई के सामने, सी एल टू के सामने, नहीं तो F E C L three के सामने। आप जब नंबर लिखोगे तो अगर मान लो मैंने यहाँ पे दो लिख दिया, तो दो लिखने का क्या मतलब है कि आयन के दो हो गए, वन इंटू टू, यहाँ पे वन रहता है, कुछ नहीं बोले तो वन, सो आयन के कितने हो गए, one into two that is two. और क्लोरीन कितना हो गया टू लिखने की वजह से, देखो थ्री इंटू टू कितना हो जाता है, सिक्स, मतलब क्लोरीन के सिक्स हो गए। इन that way हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहला ट्रायल एरर मैं मेथड तुमको बताता हूँ। अब आपको क्या करना है, सबसे पहला वो रिएक्शन को लिख देना है। First write down that reaction, हो गया। अब एटम्स को देख लो। अब आपको कौन से मॉलिक्यूल से शुरुआत करनी है, आपको उस मॉलिक्यूल से शुरुआत करनी है कि जो सबसे बड़ा है, मतलब जिसके अंदर नंबर ऑफ एटम्स बहुत बड़े हैं। यहाँ पर एट नंबर ऑफ एटम कितना है, सिर्फ एक, क्लोरीन में दो, F E C L three में क्लोरीन के तीन और आयन का एक, टोटल कितने हो गए एटम्स, चार। तो हम लोग यहाँ से शुरुआत करेंगे, सबसे बड़े वाले से आपको शुरुआत करनी है, ठीक है। अब यहाँ पर देख लो आयन कितना है, एक, वो ऑलरेडी बैलेंस्ड है। क्लोरीन कितना है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे टू है, बैलेंस कर ही नहीं सकते हम लोग। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर टू डाल देते हैं। टू डालने की वजह से क्लोरीन कितना हो गया, टू थ्री ज़ा सिक्स, लेकिन आपके पास क्लोरीन कितना है रिएक्टेंट साइड पे सिर्फ दो है, तो मैं यहाँ पर तीन लिख देता हूँ, फिर थ्री टू ज़ा सिक्स, ये टू थ्री ज़ा सिक्स हो गया बैलेंस क्लोरीन। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि क्लोरीन को बैलेंस करने के चक्कर में आयन रह गया। आयन कितने हो गए, दो, और यहाँ पर आयन कितने हैं, सिर्फ एक। तो आप क्या करोगे, आयन को दो लिख दोगे, हो गया बैलेंस, बैलेंस हो गया मतलब आपने सब सपोज ये लिख दिया two F E C L two F E C L three, right. अब इसके तुम स्टेट्स भी लिख सकते हो। स्टेट्स, स्टेट्स मतलब क्या रहता है, मतलब लाइक कौन से फॉर्म में है। अ, अगर आपने एस लिखा उसका मतलब होता है सॉलिड, अगर आपने एल लिखा मतलब होता है लिक्विड, अगर आप जी लिखते हो तो गैस, एंड अगर आप सपोज लेट से ए क्यू लिखते हो तो उसका मतलब है aqueous. What do you mean by aqueous? Aqueous का मतलब होता है कि पानी के अंदर का सोल्यूशन। पानी के अंदर अगर आपने किसी केमिकल को लिया है तो उसको क्या बोलते हैं, एक्वियस सोल्यूशन। अब तुम सोचोगे क्या हर बार ये लिखना पड़ता है? It's not. Exam में अगर आपको स्पेसिफिकली पूछा जाता है कि उसके स्टेट्स भी लिखो, स्टेट मतलब लाइक कौन से स्टेट में है वो, सॉलिड में है, लिक्विड में है, गैस में, एक्वियस में, तो ही आपको लिखना है केमिकल रिएक्शन में, नहीं तो लिखने की जरूरत नहीं है। ओके, और ये कैसा है, आपको आदत पड़ जाएगी। बहुत सारे स्टूडेंट को ऐसे लग रहा होगा कि क्या अभी हर एक एलिमेंट एंड कंपाउंड का ये पता होना चाहिए उसका स्टेट क्या है। नहीं, वैसा नहीं है, आपको आदत पड़ेगी ना। आप जैसे कि ओ टू ले लो, ऑक्सीजन, तुम बताओ सॉलिड है, लिक्विड है, गैस है कि एक्वियस है? गैस है, राइट। ऑक्सीजन तुमको कैसे पता? क्योंकि तुमको आदत है ना, तुम पांचवी से सुन रहे हो ऑक्सीजन के बारे में, लाइक थर्ड स्टैंडर्ड से ऑक्सीजन लगता है, ऑक्सीजन लगता है, और तुमको पता है कि ये गैस है, मतलब it's a general behaviour, right. तो आप जैसे पढ़ोगे वैसे वैसे आपको आदत पड़ जाएगी कि भाई कौन सा कंपाउंड सॉलिड होता है, लिक्विड होता है, गैस होता है कि एक्वियस होता है। आपको आदत पड़ जाएगी, you will, it will take some time, पहले से नहीं आएगा आपको। अब जैसे कि आयन है, आयन किसमें रहता है? सॉलिड में। क्लोरीन कैसा होगा? क्लोरीन गैस होती है क्लोरीन की, ओके, तो gas. And F E C L three salt है, तो हम लोग एस लिख देंगे, सॉलिड फॉर्म में सॉल्ट रहता है वो, हो गया, that's it. So two F E S three C L two gas and let's say हमारा बैलेंस हो चुका है। चलिए अभी दूसरा बैलेंस करते हैं इसी की जैसा। बैलेंस करने के लिए क्या करने का, रिएक्शन लिख देने की पहले। किससे शुरुआत करनी है आपको? बड़े मॉलिक्यूल से। बड़ा मॉलिक्यूल कौन है इसमें? F E two O three. So balance करना शुरू करो। आय आपने इसके कितने हैं? आयन के एक है, यहाँ पे दो है। अच्छा, ऑक्सीजन यहाँ पे तीन है, यहाँ पे दो है, तो चलो फिर नंबर लिखना शुरू करते हैं। किससे बैलेंस करेंगे? The number we will use for this case is, यहाँ पर हम लोग टू ले लेते हैं, टू थ्री ज़ा सिक्स, ऑक्सीजन सिक्स हो गए, यहाँ पर थ्री ले लेते हैं, थ्री टू ज़ा सिक्स, ऑक्सीजन भी हो गए। आयन के कितने हो गए? टू टू ज़ा फोर, आयन यहाँ पे फोर लिख देते हैं, हो गया बैलेंस। कितना आसान है, मतलब आपको सिर्फ बड़े से शुरुआत करना है and you have to match up just, uh, to make sure कि भाई आपके नंबर्स इक्वल हो रहे हैं, राइट। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। Third reaction, F E B R three H two S O four, F E two S O four taken thrice and H B R. चलो F E B R H two S O four, F E two S O four taken thrice और एच बी आर।
चलो किससे शुरुआत करेंगे? बड़े वाले से। ओके, तो बड़ा वाला कौन है इसमें? बड़ा वाला F E two S O four taken thrice है, तुम एटम्स गिन लो, सबसे ज़्यादा वही बनेगा, राइट। अब यहाँ पर एफ ई दो है, एस ओ फोर थ्री है, एस ओ फोर अगर थ्री है आपका, यहाँ पर एस ओ फोर कितना है? सिर्फ एक ही है। एक काम करो थ्री डाल दो यहाँ पे। थ्री क्यों डाला? क्योंकि एस ओ फोर आपके थ्री है, तो मैंने नीचे सामने थ्री डाल दिया, तो आपका एस ओ फोर कितना हो गया? थ्राइस हो गया, राइट। लेकिन हाइड्रोजन इस चक्कर में कितना हो गया? सिक्स हो गया। हाइड्रोजन यहाँ पर कितना हो चुका है? सिक्स हो चुका है। ओके ठीक है, तो एक काम करते हैं, हम लोग यहाँ पर डालते हैं फिर नंबर सामने एच बी आर के सामने। यहाँ पर क्या करेंगे, हमारा हाइड्रोजन सिक्स हो चुका है, तो हम यहाँ पे कितना डालेंगे? सिक्स डालेंगे, राइट, क्योंकि थ्री टू ज़ा सिक्स। अब यहाँ पे सिक्स आपका हाइड्रोजन, हाइड्रोजन भी मैच हो गया, लेकिन सिक्स लिखने की वजह से ब्रोमीन अभी छः हो गया है। बी आर मतलब क्या रहता है? ब्रोमीन, तो ब्रोमीन छः हो चुका है। हम लोग यहाँ पे उसको छः कर लेते हैं फिर, ठीक है, इसको छः कर लेते हैं, सही है। आपका, अ, ब्रोमीन छः हो गया फिर, राइट, एंड आपका आयन कितना हो गया? Iron has become six, right. लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आयन यहाँ पर तुम्हारा कितना है? दो है। ओके, तो सिक्स करने के लिए क्या करना पड़ेगा? थ्री, राइट, थ्री करना पड़ेगा, एग्रीड। देख लो, सो थ्री टू ज़ा सिक्स, अभी वो भी हो गया, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, एस ओ फोर फिर से थ्री इंटू थ्री नाइन हो रहा है, करेक्ट। मतलब हर बार नंबर बढ़ते जा रहा है, इज इट करेक्ट? करेक्ट। तो मतलब क्या हो गया, मतलब हमारे से कुछ तो भी गलती हुई है। बैलेंसिंग तो हमारा ठीक था, ऊपर चेक करो एक बार reaction, F E B R three, F E B R three, हमने F E B R three लिखा है क्या? नहीं, तो that means हमारी मिस्टेक कहाँ हुई? स्टार्टिंग में ही हमने वो केमिकली ठीक से नहीं लिखा है। चलो पहले फिर से लिखते हैं ठीक से। तो हमारा कौन है? F E B R three plus H two S O four gives F E two S O four taken thrice. मतलब आपको ये समझ में आ रहा होगा कि जैस वो रिएक्शन जो क्वेश्चन में दी हुई है वो ठीक से लिखना कितना ज़रूरी है। चलो फिर अभी इसको बैलेंस करते हैं, कितना आ जाएगा आपका? एस ओ फोर थ्री है तो मैं यहाँ पे थ्री लिख देता हूँ, राइट। आपका एच टू अभी सिक्स हो गया, एच टू सिक्स हो गया तो सिक्स यहाँ डाल देता हूँ तो सिक्स एच हो गया। अभी बी आर आपका छः हो गया, राइट। तो ब्रोमीन यहाँ पे थ्री तीन है तो मैं यहाँ पे कितना लिखूँ सामने? टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो आपका बी आर भी सिक्स हो गया। अब प्रॉब्लम ये है कि एफ ई, राइट, अब एफ ई का इशू ये है कि एफ ई कितने हैं? दो है यहाँ पे, सही है। अब दो एफ ई मतलब पूरा बैलेंस हो गया Chemical Reaction. तो you just have to make sure कि आप रिएक्शन ठीक से लिख रहे हो स्टार्टिंग में, सो that फिर आपका बैलेंसिंग बराबर जाएगा। चलिए फिर नेक्स्ट वाला रिएक्शन देखते हैं। अभी same trial and error method देखेंगे। तो H S I C L three plus H two O gives H ten S S I ten O fifteen. S I मतलब कौन रहता है? सिलिकॉन और एच सी एल। तो ये रिएक्शन पहले लिख दो, फिर उसको बैलेंस करेंगे, ठीक है। तो H S I C L three H two O gives what? H ten S I ten and O fifteen and H C L. चलो बैलेंस करना शुरू कर सकते हैं। सबसे बड़ा मॉलिक्यूल कौन सा है? यही H ten S, S ten O fifteen, देखने पे ही लग रहा है कि सबसे बड़ा है। चलो फिर इसको बैलेंस करें।
चलिए, तो एच टेन है और एस टेन है आपका, ठीक है। एस अगर टेन है आपका तो मुझे यहाँ पे टेन लिखना पड़ेगा स्टार्टिंग में, एग्रीड? ये टेन लिखना पड़ेगा क्योंकि मुझे सिलिकॉन को दस बनाना है। आपके हाइड्रोजन कितने हो गए बोलो? ये ठीक है चलो, आ, लेकिन आपका हाइड्रोजन कितने हो गए अभी? ये दस और यहाँ के दो, यहाँ के दस हाइड्रोजन और यहाँ के दो हाइड्रोजन कितने हो गए? बारह। दस तो ऑलरेडी है आपके पास, दस ऑलरेडी है। और क्लोरीन कितना हो गया आपका? टेन थ्री ज़ा कितना हो जाता है? थर्टी। ओके ठीक है, तो क्लोरीन को मुझे थर्टी करना ही पड़ेगा एनी how, ठीक है। चलो मैं थर्टी कर लेता हूँ क्लोरीन को, क्योंकि थर्टी आपका क्या हो गया, क्लोरीन हो गया, अभी वो बैलेंस हो गया। हाइड्रोजन कितना हो गया लेकिन? थर्टी हाइड्रोजन एंड दस हाइड्रोजन, चालीस, चालीस हाइड्रोजन हो गया, राइट। ओके, तो अभी प्रॉब्लम क्या है, चालीस हाइड्रोजन के लिए, चालीस हाइड्रोजन के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? आ, मुझे यहाँ पर भी चालीस करना पड़ेगा। दस मेरे ऑलरेडी हैं, और कितने चाहिए? तीस चाहिए। मैं फिफ्टीन लिख दूँ फिर यहाँ पे, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, ये थर्टी हाइड्रोजन, ये दस हाइड्रोजन, चालीस, तो आपका हाइड्रोजन मैच हो जाता है। ऑक्सीजन अभी देखो मैच होता है क्या, फिफ्टीन ऑक्सीजन, यहाँ पर फिफ्टीन ऑक्सीजन है, हो गया कि फिर बैलेंस? यस। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, सबसे बड़ा चूज करना है और उसके हिसाब से आपको करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स आपको क्या करना है, मैच करना है। हो गया आंसर, कितना आसान है। सो, आपको यहाँ पर तीस चाहिए, यहाँ पर तीस चाहिए और यहाँ पर पंद्रह चाहिए आपको और यहाँ पर दस चाहिए। क्लियर हो रहा है क्या बोलो? ओके, सो I hope आपका क्लियर हो गया होगा, राइट। चलिए फिर सो uh, सो अभी मैं आपको एक नेक्स्ट मेथड बताता हूँ, ठीक है। ये हमारे रेगुलर मेथड्स हो गए। Let us go for some of the एक ऐसा मेथड की जो, और एक चीज़ uh, आपको एक असाइनमेंट शीट आएगी आज के लेट से uh, अपने क्लासरूम में, और असाइनमेंट शीट में आपको क्या करना है, uh, आपको कुछ ब्लैंक रिएक्शंस होंगे, आपको उसको लिख के सबमिट करना है, ठीक है। आपको उसको लिख के क्या करना है, सबमिट कर देना है। एक असाइनमेंट आएगा क्लासरूम ऐप पे, अपने एडमोडो के क्लासरूम पे, एडमोडो के क्लासरूम पे वो एक असाइनमेंट आएगा। उस असाइनमेंट को आपको क्या करना है, वो किस बारे में होगा, बैलेंसिंग Chemical Reaction. तो आपको बैलेंस करना है और उसको भेज देना है, ठीक है। बैलेंस करना है और क्या करना है, भेज देना है, सबमिट कर देना है, बस that's it, ठीक है। तो उतना कर लो, आपको एक पेज में देता हूँ बैलेंसिंग के लिए, मस्त बैलेंस करने का और उसको सबमिट कर देने का एप्लीकेशन थ्रू। चलिए फिर आ, तो F E C L two, अभी मैं दूसरा मेथड बताता हूँ। हमने जो अभी देखा वो कौन सा था, ट्रायल एंड एरर मेथड। चलो अभी दूसरा मेथड दिखा देता हूँ मैं तुमको, ठीक है। चलिए तो दूसरा मेथड में क्या करते हैं, देखो it is called as A B C D method. क्या करते हैं इसके अंदर, देखो आ, मैं स्टेप्स के हिसाब से बताता हूँ, there are lots of steps and आपको थोड़ी थोड़ा you know you have to have patience to learn this method. तो F E plus C L two gives F E C L three. पहले आपको Chemical Reaction लिख देनी है स्पेस से, कुछ बीच में स्पेस देना। उसके बाद क्या करना है आपको, उसके सबके सामने एक लेटर्स देने, कोई भी लेटर आप दे सकते हो। सपोज लेट से आप उसको लेटर दे दो ए बी एंड सी। कौन से लेटर देने, ए B C. मतलब जैसी रिएक्शन है वैसे आपको लेटर देने पड़ेंगे, ए बी सी। अब जैसे कि यहाँ पर मुझे क्या देना पड़ेगा, ए बी सी, यहाँ पर ए बी सी डी, मतलब जितने लेटर्स है उतने दे देने के, ए बी सी डी। ये क्लियर हो रहा है? मतलब सबके सामने मैं A B C, A B C D जितने हैं लेटर्स उतने लिख दूंगा। उसके बाद क्या करना है आपको, सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप आपको सभी एलिमेंट्स के लिस्ट बनानी है। मतलब आपके पास कितने इंडिविजुअल एलिमेंट्स हैं। सबसे पहला एफ ई, आयरन को लिख दिया। उसके बाद और कौन है तुम्हारे रिएक्टेंट में, क्लोरीन, हो गया, दैट्स इट। एलिमेंट की लिस्ट लिखनी है सिर्फ। अच्छा चलो इसकी इसके अंदर लिस्ट बताओ, आयरन ऑक्सीजन, इसके अंदर लिस्ट बताओ, iron B R H two hydrogen, मतलब एच टू लिखने की जरूरत नहीं है, जस्ट हाइड्रोजन है वो, ओके, तो हाइड्रोजन और, uh, sulphur and suppose let's say O four. अभी वो आपके ऊपर है कि एस ओ फोर को तुम कैसे लिखना चाहते हो, मतलब एस ओ फोर को तुम let's say as a group लिखना चाहते हो कि इंडिविजुअली, वो आपके ऊपर है, बट मेरे तो भी हिसाब से तुम उसको ग्रुप में लिख दो, ईजी जाएगा। कैसे इंडिविजुअल में भी तुम सॉल्व कर सकते हो, लेकिन इंडिविजुअल में काफ़ी टाइम लग जाएगा। एस ओ फोर का ग्रुप ही पकड़ो, सल्फेट ग्रुप। इसमें, इसमें कौन कौन आएगा, it would be hydrogen, silicon, chlorine, hydrogen, hydrogen तो ऑलरेडी लिया हुआ है, ऑक्सीजन, ओके ठीक है, तो ऑक्सीजन चार ले लिया, हो गया। तो मतलब पहला स्टेप समझ में आया, लेटर लिख दो ए बी सी। दूसरा स्टेप एलिमेंट की लिस्ट लिखो, ओके। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपको क्या करना है, एल एच एस और आर एच एस में वो एलिमेंट कितने हैं वो लिख देने। देखो मैं तुमको बताता हूं सिंपल लॉजिक। मैं आयरन का लिख रहा हूं पहले। आयरन का लेफ्ट हैंड साइड में कितना है, this is one right. So iron का लेफ्ट हैंड साइड में कितना है, वन इंटू ए, कितना है, वन इंटू ए, सही है। उसके बाद, उसके बाद कुछ है क्या यहाँ पे दूसरे इसमें आयरन एफ ई है क्या बी के साथ? नहीं, डायरेक्टली एरो है। एरो के लिए क्या लिखेंगे, इक्वल टू। एरो के लिए क्या लिखेंगे, इक्वल टू। और इधर, इधर आयरन है, है कितना है, one into C, one into C, तो that means one into C. ये इक्वेशन क्या बनेगा, A is equal to C. Equation क्या बनेगा, A is equal to C. अब क्लोरीन का बताओ, chlorine would be two into B, क्योंकि पहले तो क्लोरीन है ही नहीं ए के साथ, तो it is two into B. ये एल एच एस पे हो गया। आर एच एस पे, आर एच एस पे it is three into C, right, three into C. Okay, equation क्या बनेगा, two B is equal to three C, सही है। तो ये हमारा इक्वेशन बन गया। ये क्लियर हो गया कैसे किया हमने। चलो फिर अभी हम लोग दूसरा वाला भी करेंगे, इसका वाला भी देख लेते हैं। चलो बोलो क्या करते हैं हम लोग, हम लोग L H S and R H S लिखते हैं, right. Okay, L H S R H S, okay बताओ आयन का बताओ, आयन कितना हो गया, one into A, right, one into A, so one into A. बाद में आयन है क्या और नहीं, डायरेक्ट आगे है, so it is equal to F E two O three, two into C, Okay, so two into C. आगे ऑक्सीजन का, oxygen is two into B is equal to oxygen is three into C. ये इक्वेशन क्या बनेगा, A is equal to two C, और ये इक्वेशन क्या बनेगा, two B is equal to three C. हो गया। चलो थर्ड इक्वेशन बनाते हैं। अ, यहाँ पर अभी थोड़ा जल्दी, वन इंटू ए क्या रहेगा, one A, right, one into A is one A. तो अभी एक काम करते हैं, अ, मैं ये दो को ही सॉल्व करता हूँ क्योंकि कैसा है बाकी के फिर वो आपको भी मेरे साथ आप सॉल्व कर पाओगे, फिलहाल के लिए जस्ट ध्यान दो। तो इक्वेशन बन गया आपके, राइट। पहले मैंने लेटर लिखे, फिर एलिमेंट की लिस्ट लिखी, फिर L H S R H S लिख के मैंने ये इक्वेशन बनाए। अब मैं इक्वेशन को सॉल्व करूंगा। आपको क्या करना है, यहाँ पर किसी भी एलिमेंट को, किसी भी वेरिएबल को, ए बी सी आपके वेरिएबल्स हैं, इसके ए बी सी में से किसी को भी वन वैल्यू दे दो, किसी को भी चलता है। लेकिन तुम मोस्टली ऐसा ट्राई करो कि किसी ऐसे नंबर को दो कि जो इजीली बाकी के नंबर्स को भी असाइन हो जाए। जैसे कि मैंने अगर सी को वन दे दिया तो ए को ऑटोमेटिकली मिल जाता है, या फिर ए को वन दे दिया तो सी को भी मिल जाता है, फिर बी का निकाल सकते हैं। तो चलो मैं क्या करता हूँ, put, put, A is equal to one, किसी बच्चे ने C is equal to one लिखा तो भी कुछ फर्क नहीं पड़ता, किसी ने B is equal to one लिखा तो भी चलता है, डजेंट मैटर। लेकिन आप ऐसा ट्राई करो कि किसी ऐसे नंबर को जो कि दो इजीली सपोज लेटर से सबको मिल जाए। So put A is equal to one, तो सी इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, वन। यहाँ पे डालो सी की value one, it will become two B is equal to three into one, right, three into C is three into one, two B is equal to three, so B is equal to three by two, सही है। ओके, अब आपको क्या करना है, आपके पास ए का वैल्यू है, सी का वैल्यू है, बी का वैल्यू है, तो पुट करो इक्वेशन में, आपके इक्वेशन में पुट कर दो and you will get your answer. चलो F E plus B C L two, sorry plus C L two and it gives what, F E C L three. चलो उसके सामने के जो लेटर्स हैं उनके वैल्यू लिख दो। ए का वैल्यू कितना निकाला तुमने, वन, लिखो वन। बी का वैल्यू कितना बोला तुमने, थ्री बाय टू, लिखो थ्री बाय टू। सी का वैल्यू कितना बोला तुमने, सी का वैल्यू, सी का वैल्यू इज वन, ओके ठीक है वन। अभी देखो तुम फ्रैक्शन नहीं रहने दे सकते, तुम क्या करोगे, दोनों साइड से टू को मल्टीप्लाई करोगे। क्यों? क्योंकि आपका टू कट जाएगा ना फिर, तो फिर आपका फ्रैक्शन भी नहीं रहेगा। ओके ठीक है, दोनों साइड को टू से मल्टीप्लाई करो। So two into, uh, F E plus two into three by two into C L two gives two into F E C L three. Okay, तो इसका आंसर क्या बनेगा, टू एफ ई, ये टू टू कैंसिल कर लो, plus three C L two and gives what, two F E C L three. हो गया।
तो देखो मैं फिर से रिवाइज करा देता हूँ, पहले लेटर लिख दो, एलिमेंट की लिस्ट लिख दो, L H S R H S लिख दो, ए इज इक्वल टू कोई तो भी इसको वैल्यू में पुट करो और इक्वेशन के साथ सॉल्व करके इक्वेशन में डाल दो। अब ये मेथड कब यूज करनी है, which when this method has to be use, क्योंकि ट्रायल एंड एरर मेथड इससे थोड़ा ईजी लग रहा था, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। देखो मैं मानता हूँ कि कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन यहाँ पर हंड्रेड परसेंट आंसर निकलता है, हंड्रेड परसेंट मतलब कितना भी बड़ा इक्वेशन हो हंड्रेड परसेंट निकलता है। तो ये कब यूज़ करना है आपको, अगर आपकी रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, मतलब ये सिंपल हो गई, ये सिंपल वाली हो गई, ऐसे रिएक्शन अगर आ गया कि बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, ड्यूरिंग that time अगर एग्जाम में if you are not sure कि भाई उतने टाइम में कंप्लीट होगा कि नहीं, तो तुम क्या कर सकते हो, ये A B C D method को यूज़ कर सकते हो। तो ये कंपलसरी नहीं है, आप ट्रायल एरर को यूज़ कर सकते हो। ये अभी तुम सोचोगे लेकिन सर ये बहुत कॉम्प्लेक्स है, मतलब समझ में नहीं आया, let's say ये, तो आपको टाइम लगेगा टू अंडरस्टैंड this, मतलब आपको थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इस मेथड की, तभी जाके आएगा, एक ही बार में कैसे आएगा, ठीक है। चलिए दूसरा कर लेते हैं हम लोग अभी। तो, अ, सबसे पहला मेथड, हाँ, A B C D method से ही कर रहे हैं हम लोग। तो, अ, what is the first step? Our first step is to write the chemical reaction. तो हमने ये पेपर में लिख दिया। Our second method is, uh, to write down the letters in front of it, A B C. अच्छा ठीक है, मैं दूसरे लेटर यूज कर लेता हूँ, बहुत ही फेंट दिख रहा है वो। Okay, so it's A is B and this is C. What is the third step? Element की लिस्ट लिखना। चलो एलिमेंट की लिस्ट लिख दो। So what is the element list? It's iron, oxygen. What is the next step? Next step is, uh, L H S R H S लिखना, राइट? ओके ठीक है, बोलो आयरन कितना है? वन इंटू ए, कुछ नहीं है बोले तो क्या है? वन है, one into A, one A. आगे है क्या आयरन? नहीं। फिर इक्वल टू लिखो, इक्वल टू मतलब क्या? एरो, एरो के आगे, इक्वल टू मतलब एरो, एरो के आगे। So it is two into C, two into C मतलब टू सी। ओके ठीक है, तो इक्वेशन क्या बनेगा? A is equal to two C, right? ये हमारा इक्वेशन बन गया। What about oxygen? Two into B, two into B is equal to, यहां पर ऑक्सीजन कितने से मल्टीप्लाई करेंगे? Three into C. Okay, equation क्या बनेगा? Two B is equal to three C. ठीक है, अब तुम किसको वैल्यू दोगे? वन की, ए को दे दो, ए को दे दो, put, put A is equal to one, so two C का वैल्यू कितना आएगा? One is equal to two C, so C is equal to one by two. ठीक है, अभी सी का वैल्यू आपका निकल गया, इस इक्वेशन में डालो, so that would be, that would be Uh, two B is equal to three C है ना, थ्री इंटू सी, सी का वैल्यू कितना है वन बाई टू, यहाँ से डाला, राइट। अभी आपका, अ, बी का वैल्यू क्या निकलेगा फिर, बी का value would be three by ये टू और ये टू क्या होंगे multiply, so that would be four, three by four हो गया। इक्वेशन में डाल दो आप, ओके। सो अभी ए बी सी का वैल्यू अगर निकल गया इक्वेशन में डाल दो। सो ए का वैल्यू कितना है आपका, पहले इक्वेशन लिखो, F E O two gives F E two O taken thrice, okay. उसके सामने लेटर लिखो अभी जल्दी से। So it would be A का वैल्यू कितना है वन, ओ का वैल्यू कितना है वो बी का, बी का value is three by four, okay. और F E two O three के सामने कौन है, सी, सी का वैल्यू कितना है वन बाई टू। अभी देखो हमारे पास दो नंबर्स है, चार दो, हमको दोनों को गायब करना है। अगर मैं दोनों साइड पे टू से मल्टीप्लाई करता हूँ तो मेरा यहाँ पे टू टू ज़ा फोर आएगा, मेरा सिर्फ टू ही कटेगा। तो मैं क्या करता हूँ, मैं चार से मल्टीप्लाई करता हूँ बोथ साइड पे। क्यों? क्योंकि ये टू भी गायब हो जाएगा और ये फोर भी गायब हो जाएगा, ठीक है। दोनों साइड पे फोर से मल्टीप्लाई करो, so that would be four into F E plus three by four plus three by four O two, uh, gives four into one by two F E two O taken thrice, right. अभी इसको, uh, मल्टीप्लाई करो, so that would be four F E plus four और फोर कट जाएंगे, so that would be three O two, four four cut गए, थ्री ओ टू बच गया। उसके बाद, uh, टू वन ज़ा टू टू ज़ा, so that would be two times of F E two O taken thrice. हो गया, बैलेंस हो गया फिर, yes it's balance done. Okay, तो किस तरह से बैलेंस करना है, hope you are understanding. Answer निकल चुका है। चलिए यही टाइप हम लोग अभी थर्ड के साथ करेंगे, ठीक है। चलिए F E B R three H two S O four, वही A B C D method से ही करेंगे इसको। F E two S O four taken thrice, ठीक है, और H B R. I know this method is complex, definitely complex है, लेकिन कैसा है कि ये हंड्रेड परसेंट आंसर देती है रे। तुमको दोनों मेथड आना चाहिए, तुम ट्रायल एंड एरर तो वो तो प्रैक्टिस करो ही करो, लेकिन ये मेथड का भी प्रैक्टिस करो। अगर बहुत ही कॉम्प्लेक्स रिएक्शन आती है फिर भी आपको आंसर आ जाना चाहिए, क्योंकि हमारा स्कोर हमको कैसा चाहिए, हंड्रेड में से हंड्रेड चाहिए पेपर में, साइंस में hundred out of hundred target है हमारा। तो अगर ये टारगेट है तो हर एक चीज़ सीखनी पड़ेगी आपको, ठीक है। थोड़ा टाइम भी देना पड़ेगा, एक ही बार में झटके में लगे समझ में आ जाता है ऐसा नहीं है। You will, you will require practice. तो ऐसा मत सोचो कि भाई मुझे नहीं आ रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, ये नहीं हो रहा है। बार बार देखो ये वीडियो, क्योंकि सपोज से हमेशा रहेगा यूट्यूब पे, अपने चैनल पे, तुम बार बार देखो उसको, if it is required revision कराओ, ठीक है। चलो फिर शुरुआत करते हैं। What is the first step? First step is to write the letters A B C D. What is the second step? Make the list of the elements. List of the elements are iron, bromine, hydrogen, और हमने डिसाइड किया था कि एसओ फोर को साथ में लिख देते हैं। किसी ने सेपरेट लिखा तो सल्फर और ऑक्सीजन का चलता है, नो इशू, लेकिन ऐसा ग्रुप में लिखो it will become easy, क्योंकि वो एक ग्रुप ही है, सल्फेट है वो। चलिए फिर आगे बढ़ के देखते हैं। L H S, L H S, दूसरा क्या, आर एच एस। चलिए शुरुआत करें।
आ, हाँ बोलो। आयन का, आयन का बोलो। आयन यहाँ पे वन है ना, so one into A, one A, one into A is equal to, यहाँ पर और है आयन दूसरे इसमें नहीं, राइट? आयन डायरेक्टली उधर है आगे, एरो के जगह पे क्या लिखते हैं, equal to. Okay, so two into C, और यहाँ पर है आयन लास्ट वाले इसमें, so two C. So equation क्या बनेगा, A is equal to one into A is A, A is equal to two C बनेगा। चलिए बी आर की बात करते हैं। अभी बी आर क्या है, three into A, B R is three into A. आगे बी आर है क्या, नहीं। इधर बी आर है, नहीं। डी में बी आर है, है। One into D, one into D, तो इक्वेशन क्या बनेगा, three A is equal to D. चलिए अभी नेक्स्ट, नेक्स्ट हाइड्रोजन का बताओ। Hydrogen is two into B, two B, okay ठीक है, तो टू बी है इज इक्वल टू एरो आगे, uh, यहाँ पर हाइड्रोजन है, नहीं, आगे हाइड्रोजन है, हाँ, one into D, one into D, equation क्या बनेगा, two B is equal to D. चलिए एस ओ फोर का, एस ओ फोर कितने हैं यहाँ पर, एक ही है, वो पूरा ग्रुप है ना, तो एस ओ फोर टेक्निकली ऐसा अगर पकड़ूं मैं तो it is one actually, so one into B is one B, one into B. और इधर एस ओ फोर कितने हैं, तीन है, ओके ठीक है, एस ओ फोर तीन है, so three into C. Equation क्या बनेगा, B is equal to three C. हो गया। अब आपको क्या करना है, इक्वेशन को सॉल्व करना है। और मैंने तुमको क्या बोला था, you take the number in such a way कि मैक्सिमम नंबर्स को वो सपोज से जो भी तुमने वैल्यू पकड़ी है वो आपको मिल जाए। तो यहाँ पे टेक्निकली मैटर नहीं करता है उतना, जस्ट पुट करो और आंसर निकालो। चलो मैं क्या कर रहा हूँ, I am putting, मैं यहाँ पर ए के लिए पुट कर लेता हूँ, नहीं तो डी भी किया क्या तो भी चलेगा, कुछ फर्क नहीं पड़ता। डी को पुट कर लेता हूँ, चलो put D is equal to one. तुमने कुछ भी वन लिया ना तो भी चलता है, इट्स नॉट कंपलसरी। चलो ए का आंसर बताओ, ए का आंसर क्या निकलेगा इसके ऊपर से, A is equal to one by three, agreed, क्योंकि three A is equal to D है तो D is equal to one है तो वन बाई थ्री आ जाएगा। In the same way B का आंसर क्या आएगा, वन बाई टू। ए हो गया, बी हो गया, डी हो गया, कौन रह गया, सी रह गया। सी का आंसर कैसे निकालेंगे, फर्स्ट इक्वेशन पे से, तो निकालो कैसे निकालेंगे, ए का वैल्यू कितना है one by three, right, C का वैल्यू चाहिए, okay, so A is equal to two C, A का वैल्यू वन बाई थ्री है, one by three is equal to two C, so C is equal to one by six, right. सभी इक्वेशंस बन गए, अभी वैल्यू डालो ऊपर इक्वेशन के अंदर। चलिए फिर फाइनल कैलकुलेशन कर लेते हैं। So the equations will be written something like this. F E B R three के लिए सामने ए है तो मैं क्या लिखूंगा, one by three F E B R three, right, plus H two S O four के सामने क्या लिखूंगा, बी लिखूंगा, that would be one by two, तो that is one by two H two S O four.
उसके बाद मैं लिखूंगा F E two S O four taken thrice, तो that is about C. C कौन है इसमें? वन बाई सिक्स, तो वन बाई सिक्स लिख दो, so that is one by six. अच्छा मेरे वीडियो के इधर जा रहा है क्या? सो सॉरी, हाँ <laughs> देखा ही नहीं मैंने, मैं वीडियो को इधर ले लेता हूँ। ओके अभी ठीक है, चलिए। So one by six and आगे आ, है ये F E two S O four taken thrice. Okay और लास्ट वाला कौन है? H B R. H B R के सामने डी है, डी की वैल्यू कितनी है? तुमने वन रखी थी। ओके तो it is just H B R. अब मुझे बोलो आ, नीचे कौन कौन है? तीन है, दो है, छः है, तो किससे मल्टीप्लाई करूं सबको गायब करने के लिए? एलसीएम ले लेता हूं तीनों का, थ्री टू सिक्स का एलसीएम क्या होता है? छः, छः से मल्टीप्लाई कर दूंगा मैं, तो six into six into one by three, यहाँ पर भी six into one by two, यहाँ पर भी six into one by six. तो यहाँ पर कौन कौन कट हो जाएगा? कट करा लो, ये थ्री वन ज़ा, ये थ्री टू ज़ा होगा, राइट। फिर बाद में ये टू वन ज़ा होगा, ये टू थ्री ज़ा होगा, ये सिक्स सिक्स कट गए। ओके तो फाइनल इक्वेशन में आंसर क्या बनेंगे? यहाँ पर आएगा दो, यहाँ पर कितना आएगा? दो। ए की वैल्यू ये स्टार्टिंग में थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा, यहाँ पर कितना वैल्यू आ रहा है? टू वन ज़ा टू थ्री ज़ा। यहाँ पर कितना आ रहा है? सिक्स सिक्स कट गए, वन बच गया वहाँ पे, तो कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे लास्ट में सिक्स से मल्टीप्लाई करना है, लास्ट में रह गया मल्टीप्लाई करना हमारा, पूरे ब्रैकेट को होता है ना, तो यहाँ पर भी सिक्स रहेगा, वो सिक्स जैसे कि वैसा ही रह रहा है, तो सिक्स मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, हो गया, डन। चलिए एक लास्ट वाला कर लेते हैं, फिर हमारा suppose let's say we can end our session for the day. तो देखो हाइड्रोजन, पहले एलिमेंट uh, की लिस्ट लिख दी है, मैंने लेटर लिख दिया है, चलो जल्दी से लिख देते हैं। हाइड्रोजन बताओ अभी, हाइड्रोजन कितने आपके यहाँ पर? One, one into A, right, one into A. लेकिन प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पर भी हाइड्रोजन है, यहाँ पे बीच में कौन सा सिंबल है? एडिशन का, तो मैं मुझे क्या करना पड़ेगा? ऐड करना पड़ेगा यहाँ पे टू इंटू बी। ये समझ में आ रहा है क्या? बोलो। हाइड्रोजन दो जगह पे रिएक्टेंट में ही, इसलिए मुझे पहली बार लिखना पड़ा वन इंटू ए, दूसरी बार लिखना पड़ा टू इंटू बी, और साइन जैसे कि बीच में मैंने दे दी, बाद में इक्वल टू। यहाँ पर हाइड्रोजन कितने हैं? टेन सी। आगे हाइड्रोजन है क्या? हाँ, सो वन डी, लेकिन उसके बीच में सिंबल है, हाँ तो सिंबल लिख दो वो क्या, one D plus one D. Solve करो इसको, ये इक्वेशन क्या बनेगा? A plus two B is equal to ten C plus D. Okay, तो final equation would be A plus two B is equal to ten C plus D. S I की बात करते हैं, एस आई कितना हो गया? वन इंटू ए। आगे एस आई है क्या? हाँ आगे, एकदम आगे उधर है, that is ten into C. और इधर ऐसा है क्या? नहीं, हो गया, उतना ही है। सो इक्वेशन क्या बनेगा? A is equal to ten C, agreed. A is equal to ten C आपका बन जाएगा, हो गया, आपके पास है ही नहीं सिलिकॉन। क्लोरीन की बात करो, थ्री इंटू ए, इधर है क्या क्लोरीन बीच में? बी नहीं, बाद में एरो है, एरो बोले तो इक्वल टू। क्लोरीन बताओ, यहाँ पर है क्या क्लोरीन? नहीं, डी में है, so it is one into D, right. अभी इक्वेशन क्या बनेगा ये? That would be three A is equal to D. Okay, oxygen का बताओ अभी, one into B is equal to, इधर ऑक्सीजन है, हाँ, फिफ्टीन इंटू सी।
हो गया? हाँ, तो इक्वेशन क्या बनेगा, B is equal to fifteen C. एक बार फाइनल चेक कर लेते हैं, हाइड्रोजन का बराबर है क्या, ये एक दो, राइट, टू बी और, ए और इधर है टेन सी एंड डी, हाँ बराबर है। सिलिकॉन का, सिलिकॉन का इधर है टेन सी, इधर है वन ए, ओके ठीक है। क्लोरीन का चेक कर लो, थ्री ए एंड क्लोरीन इधर वन डी, सही है। And oxygen one B fifteen C, बराबर है। अब इक्वेशन को सॉल्व करना है, किसी को भी वन वैल्यू दे दो और आंसर निकल जाएगा तुम्हारा। किसको देते, ए को देते, देखो ना ए थ्री ए है, ए को दे दो, सही है। चलो फिर ए को दे देते हैं। Put A is equal to one, put A is equal to one, okay. तो यहाँ पर सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, C would be equals to इस इक्वेशन पे that would be one by ten, सही है, वन बाय टेन सी की वैल्यू आ गई। चलिए एक हो गया, डी की वैल्यू निकालते हैं अभी। चलो डी की वैल्यू क्या होगी, D would be equals to three into one, right, क्योंकि ए की वैल्यू वन है, so three into one, so that is three, D is equal to three आ जाएगा। आ, इसका निकाल लेते हैं। आ, क्या तुम्हारे पास ए है? हाँ। बी है? नहीं, बी नहीं है। सी है? हाँ है। डी है, तो बी चाहिए सिर्फ अपने को, राइट। तो बी का वैल्यू निकाल सकते हैं, B is equal to fifteen into C का वैल्यू कितना है आपके, one by ten, one by ten से मल्टीप्लाई करो, सो that would be five three ज़ा फाइव टू ज़ा, तो that would be कितना, B is equal to three by two R. मतलब हमको ये पहले इक्वेशन की जरूरत ही नहीं पड़ी, हमने नीचे के तीन इक्वेशन से ही कर लिया। देखो इसमें एम ऐसा नहीं रहता है कि सभी इक्वेशंस को सॉल्व करना है, इसमें ये एम रहता है कि आपने जो ए बी सी डी लिया है ना उसके वैल्यूज आपको मिल रहे हैं क्या, इक्वेशंस बनाने और ए बी सी डी की वैल्यू निकाल देने, बस मेरे तीन नीचे इससे हो गए, ऊपर की जरूरत ही नहीं पड़ी मुझे वो ए प्लस टू बी की। ओके, अभी वैल्यू पुट करो, वैल्यू पुट करो ऊपर के इसमें, then that's your answer. तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ कर ए बी सी डी का मिटा देता हूँ और वहाँ पे मैं एक्चुअल नंबर लिखता हूँ कि जो मेरे आंसर्स निकले। एक आंसर क्या लिखा है मैंने, वन। ओके चलो तो वन को लिख देता हूँ मैं यहाँ पे। हाइड्रोजन बी है, ओके तो बी मतलब कौन है यहाँ पे, थ्री बाई टू। यहाँ पे सी है, सी के जगह पे क्या चाहिए, वन बाई टेन, और डी की जगह पे क्या चाहिए, थ्री। हो गया? नहीं ना, उसको किससे मल्टीप्लाई करूँ, मेरे पास दो को गायब करना है, दस को गायब करना है। दो एंड दस में से बड़े नंबर वाले से मल्टीप्लाई करो, जो भी दोनों में से बड़ा है, एलसीएम तुम ले सकते हो। एलसीएम क्या है दोनों का, दस, तो दस से मल्टीप्लाई कर दो ना दोनों तरफ। तो दस से अगर मल्टीप्लाई करता हूँ तो मुझे यहाँ पे दस मिल जाएगा, right, one into ten is ten. फिर बाद में दस से अगर यहाँ पे मल्टीप्लाई करता हूँ तो that would be two one ज़ा टू फाइव ज़ा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, राइट। ओके तो मैं यहाँ पर मुझे फिफ्टीन लिखना पड़ेगा।
फिफ्टी। ओके, यहाँ पर भी मैं किससे मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, दस से ही मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, तो दस और दस तो गायब हो जाएंगे। ओके ठीक है, सो आपका यहाँ का आंसर कितना हो गया, वन। और यहाँ पर मैं फिर से दस से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, एग्रीड, दस को गायब करने के लिए, सो वो कितना आंसर रहेगा, ten into three thirty. Okay ठीक है, सो थर्टी हो गया, ten fifteen one and thirty. ये क्लियर हो गया सबका, ten fifteen one and thirty. तो हमने कैसा किया है, दोनों मेथड से किया है, राइट। एंड आपको मैंने A B C D method भी पढ़ाया, trial error, trial and error भी पढ़ाया और ए बी सी डी पढ़ाया। तो ट्रायल कब यूज़ करना है, सिंपल रिएक्शंस के लिए, और ट्रायल एंड एरर। और जो A B C D method है वो आपको तब यूज़ करनी है कि अगर कोई Chemical Reaction बहुत ही हार्ड है तो, और वो हंड्रेड परसेंट आपको एग्जाम में उसको सॉल्व करना ही है। समटाइम्स होता है कि ट्रायल एंड एरर से सॉल्व नहीं होते, तो हेंस ए बी सी डी को आप तब यूज़ करना है। तो पहले इंस्टेंस में ईजी रिएक्शन के लिए ए बी सी डी कभी भी यूज़ नहीं करना है। तो मैं अभी क्या करूँगा, एक पीडीएफ आपको रात में आ जाएगा, आपके पास कल तक का समय होगा, आप रात के कल तक का, और कोई भी असाइनमेंट जब भी आएगी ना तो नेक्स्ट डे तक का टाइम होगा। और मुझे रोज़ रोज़ सपोज से मैसेज नहीं भेजने कि भाई, अ, टेस्ट कब है या फिर, अ, असाइनमेंट कब है, कोई क्विज है। एप्लीकेशन के ऊपर इमीडिएटली नोटिफिकेशन आ जाएगा, तुमको खाली उसको सबमिट करना है अकॉर्डिंग टू the deadline. उसके नीचे डेडलाइन होगा, आया तो वो नोटिफिकेशन आएगा आपको, don't worry. और मैं, अ, अगर किसी ने भेजा नहीं है मैं तुमको ये भी भेजूंगा रिमाइंडर, don't worry, सब कुछ आपको आ जाएगा, आपको हर बार मुझे पूछने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं आज एक पीडीएफ अपलोड करूंगा जिसके अंदर बहुत सारी रिएक्शंस होंगी, आपको उसको बैलेंस करके मुझे वापस उसका आंसर सबमिट करना है, ठीक है। असाइनमेंट आ जाएगा हमारे एडमोडो एप्लीकेशन पे, तो हमारा एडमोडो, अ, क्लासरूम पे आपको मैं भेज दूंगा अपने क्लासरूम में, अ, उसका पीडीएफ आज, और वो आप ये कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, अ, सबमिट कर सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करो क्योंकि आपको सभी अपडेट्स ऐसी आएंगी। दो तीन चीज़ें होनी चाहिए, चैनल सब्सक्राइब, अ, फिर बाद में चैनल सब्सक्राइब वीडियो लाइक, दोनों एक साथ, चैनल सब्सक्राइब वीडियो लाइक। दूसरा आपको करना है टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना है, अपना टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और आप, आपको एडमोडो एप्लीकेशन जो है उसको भी अपने क्लासरूम को इंस्टॉल करके उसके अंदर ज्वाइन करना है, ठीक है। तो आपको सभी असाइनमेंट्स, क्विज, टेस्ट, आपके डाउट सॉल्विंग सभी उसी में होगा। तो चलिए आज का सेशन यहीं पर कंप्लीट करते हैं और अभी हम लोग बाद में मिलेंगे। So bye dragons, thank you so much.